शेंजन का वीज़ा अगर आप लेना चाहते हैं दोस्तों, यूके का वीज़ा, कनाडा का वीज़ा, तो वो वक्त अब आ गया है, क्योंकि मौसम भी दोस्तों हमारे देश के अंदर अच्छा होने लग गया है। फॉरेन के अंदर भी दोस्तों एक से दो महीने के बाद मौसम अच्छा हो जाएगा, क्योंकि इतने में जब हम अपनी प्रोफाइल को यहाँ पे रेडी करेंगे, हम अपॉइंटमेंट लेंगे, अपनी फाइल अप्लाई करेंगे, तो दोस्तों जो हमारे लोग यूरोप वाली साइड, शेंगन वाली साइड, यूके, कनाडा की तरफ जाना चाहते हैं, तो वो आज ये इन्फॉर्मेशन उनके लिए है कि किस तरह से आप लोग अपनी प्रोफाइल रेडी करें और किस तरह से अपनी आप पर अपनी जो आपकी प्रोफाइल है वो किस तरह आप एम्बेसी के अंदर अपनी लगाएं। तो वो सारी इन्फॉर्मेशन, कौन से आपको डॉक्यूमेंट, किस तरह के डॉक्यूमेंटों के ऊपर आपने ज़्यादा ध्यान देना है, तो ट्रैवल हिस्ट्री कितनी आपके लिए इम्पोर्टेंट है, है या नहीं, किस तरह से वो काम करती है, वो सारी इन्फॉर्मेशन दोस्तों आज इस वीडियो के अंदर बात करेंगे। तो कैसे हो दोस्तों आप सब, उम्मीद करते हैं आप सब अच्छे होंगे। जो हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर लें। दोस्तों शेंजन बहुत सारे लोगों की ख्वाहिश है कि शेंगन के अंदर ट्रैवल करना चाहते हैं, यूके के अंदर, कनाडा के अंदर, यूएसए तक भी, या और जो देश हैं जैसे मेक्सिको है, ग्वाटेमाला है, अल सल्वादोर है, ब्राज़ील है, कोलंबिया, इक्वाडोर, उन सभी कंट्री की भी मैं बात बीच में कर लेता हूँ। दोस्तों कॉमन से सबसे पहले डॉक्यूमेंट मैंने पहले भी काफ़ी वीडियो में बता रखा है, कैसे लगाने हैं, कब लगाने हैं, ट्रैवल हिस्ट्री कब मेंशन करनी है, कैसे होनी चाहिए आज की डेट में हमारी प्रोफाइल, वो सब स्टेप बाय स्टेप दोस्तों बात करते हैं। दोस्तों सबसे पहले कॉमन डॉक्यूमेंट, अगर आपकी जॉब प्रोफाइल है तो दोस्तों आप अपनी एनओसी वगैरह, अपनी सैलरी स्लिप और आपकी जिस अकाउंट के अंदर दोस्तों आपकी सैलरी आती है उसकी ट्रांजैक्शन बीच में होनी चाहिए। कुछ कंट्री ऐसी हैं दोस्तों यूरोप की कि लास्ट वाले थ्री मंथ की भी आप बैंक स्टेटमेंट लगा सकते हैं। कुछ कंट्री ऐसी हैं कि वो सिक्स मंथ की कम से कम मांगती हैं, जैसे स्पेन है, लास्ट वाला सिक्स मंथ की उनको बैंक स्टेटमेंट चाहिए, चाहे आपकी बिजनेस प्रोफाइल है चाहे आपकी जॉब प्रोफाइल है। अगर आपकी बिजनेस प्रोफाइल है दोस्तों तो आपका सेविंग जिसके अंदर फंड पड़े हैं वो भी आप लगाएं, आपका करंट अकाउंट है तो वो भी आप लगाएं। जॉब वालों के दोस्तों जिस जिसमें आपके फंड पड़े हैं वो आपके सेविंग अकाउंट अगर एक है वो चल जाता है, अगर एक से ज़्यादा है तो वो भी आप लगा सकते हैं। दोस्तों आईटीआर, बिजनेस रजिस्ट्रेशन, तो ये कॉमन से डॉक्यूमेंट है। बाकी के दोस्तों होटल बुकिंग, ट्रैवल इंश्योरेंस, मौके के जो जिसको हम डमी टिकट बोलते हैं, वीज़ा के लिए जो टिकट होती है, ट्रैवल आइटनरी होती है, वीज़ा एप्लीकेशन फॉर्म वगैरह, वो ऑन the spot जब आपने अप्लाई करना है तब ये चीज़ें हो जाती हैं। तो मेन दोस्तों आपके पास दोस्तों जो पासपोर्ट है वो सिक्स मंथ वैलिड के साथ, उस टाइम वो तो आपके पास आईटीआर दो से तीन साल की, बिजनेस है तो बिजनेस रजिस्ट्रेशन, और दोस्तों आपके अकाउंट के अंदर तीन से छः महीने पुराने फंड होने चाहिए। अगर आप यूरोप यूके के अंदर अप्लाई करना चाहते हैं तो कम से कम वन परसेंट के हिसाब से पाँच से छः लाख रुपए तक का आपके अकाउंट में फंड होना चाहिए। कनाडा की तरफ अगर आप प्लान कर रहे हैं तो कम से कम वन परसेंट के हिसाब से दोस्तों आप सात से आठ लाख रुपए का ओल्ड फंड दिखाएं, तीन मंथ से ज़्यादा या सिक्स मंथ ओल्ड फंड दिखाएं। तो ये दोस्तों ये कॉमन से डॉक्यूमेंट है। इसके बाद बात करते हैं दोस्तों, अगर आपकी एज 25 प्लस है थर्टी से नीचे है तो कोशिश करें दोस्तों आप दो से चार कंट्री ट्रैवल कर लें। अगर आपकी दोस्तों एज थर्टी प्लस है और आपकी दोस्तों अगर जॉब प्रोफाइल अच्छी है, आपकी बिजनेस प्रोफाइल अच्छी है, तब भी दोस्तों आप बिना ट्रैवल हिस्ट्री से भी आप यूरोप का वीज़ा ले सकते हो, यूके का वीज़ा ले सकते हो। कनाडा का वीज़ा भी दोस्तों बिना ट्रैवल हिस्ट्री से काफ़ी लोगों को मिला है, वो भी होटल बुकिंग के ऊपर। लेकिन बात दोस्तों ये है कि, कि अगर आप ट्रैवल हिस्ट्री थोड़ी बना लेते हो तो इससे आपकी प्रोफाइल थोड़ी स्ट्रांग हो जाती है और आप लोगों को भी दोस्तों कॉन्फिडेंस हो जाता है, आप लोगों को भी थोड़ा नॉलेज हो जाती है कि किस तरह से एम्बेसियों के अंदर से वीज़ा लिया जाता है, किस टाइप से आउट ऑफ इंडिया फॉरेन के अंदर हम ट्रैवल कर सकते हैं। तो उसी कॉन्फिडेंस के साथ आपको थोड़ा नॉलेज होगी, आपको भी पता चल जाए किस तरह के डॉक्यूमेंट लगते हैं। कॉमन से डॉक्यूमेंट हैं दोस्तों पूरे वर्ल्ड के अंदर वही ही लगते हैं, लेकिन एजेंट लोग आपको नहीं बताते। तो कोशिश करना दोस्तों कि एक तो अपने डॉक्यूमेंटों को जिस कंट्री में अब आप अप्लाई करना चाहते हो उसी कंट्री के हिसाब से आप अपने document step by step proper तरीके से आप रेडी कर लेना। उसी के बीच में कोशिश करना आप ट्रैवल हिस्ट्री भी बना लो। और दोस्तों एक से दो महीने के अंदर जिनकी ट्रैवल हिस्ट्री है, जिनकी प्रोफाइल ठीक है, अगर कोई कमी पेशी है दोस्तों डिस्क्रिप्शन के अंदर मेरा व्हाट्सएप नंबर आ जाएगा, आप वहां से मेरे को कॉन्टैक्ट कर सकते हो। मैं आपको जो भी गाइड के तौर पे दोस्तों हेल्प करूंगा फ्री के अंदर, वो दोस्तों मेरी प्रॉपर तरीके से आप लोगों के फ्री के अंदर आप डिस्कस कर सकते हो। कई बार मैं दोस्तों कॉल नहीं उठा पाता तो कोशिश करना मेरे को व्हाट्सएप पे मैसेज कर देना, जो आपकी प्रोफाइल है उसी के रिगार्डिंग दोस्तों मैं आपको 24 घंटे के अंदर दोस्तों वापसी रिप्लाई जरूर दूंगा। तो दोस्तों इस तरह से आप कॉमन डॉक्यूमेंट और अपनी ट्रैवल हिस्ट्री आप दोनों चीज़ों को दोस्तों मेंशन करके, जिनकी ये दोस्तों ऑलरेडी पिछले आ, एक साल के अंदर या दो साल के जिन्होंने पहले ही दोस्तों तैयारी कर रखी है, प्रोफाइल ठीक है, ट्रैवल हिस्ट्री भी है, तो वो लोग दोस्तों अगर यूरोप में अप्लाई करना चाहते हैं, यूके में, कनाडा में, तो उनके लिए अच्छा है दोस्तों। अब टाइम आ गया है अपनी अपॉइंटमेंट लें और अपना दोस्तों वीज़ा अप्लाई करें। क्योंकि दोस्तों आप शायद आप लोगों को पता ही होगा कि मान लो आपने ट्रैवल कर रहे हैं छः महीने के बाद, आप छः महीने पहले भी यूरोप शेंजन देशों के अंदर अपनी फाइल्स वीज़ा के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो काफ़ी लोगों को शायद ये पता नहीं है, तो ये इन्फॉर्मेशन भी दोस्तों आप लोगों के लिए इम्पोर्टेंट हो सकती है। तो दोस्तों इस तरह से इन्फॉर्मेशन आप लोग लेने के लिए तो चैनल के साथ हमारे बने रहें। और दोस्तों अगर आप यूरोप, यूके, कनाडा का वीज़ा ले लेते हो तो आप मैक्सिको की तरफ, एल सल्वाडोर की तरफ, ब्राज़ील की तरफ, इक्वाडोर, कोलंबिया, इन सभी देशों की तरफ दोस्तों आप बिना वीज़ा से ट्रैवल कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, आज की थी ये इन्फॉर्मेशन। जो हमारे चैनल पे नए हैं दोस्तों प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर कर देना।